नमस्कार दोस्तों, अभी मैं मधुबन नगर पंचायत में उपस्थित हूँ और मधुबन के जो ईओ साहब हैं, आप अ, को मैं टाइम बता दूँ, इस समय बारह बजने वाले हैं, लगभग दो चार दस मिनट कम होंगे। मैं ग्यारह बजे के पहले यहाँ उपस्थित हो चुका था। सबसे पहले मैं इनके कार्यालय गया, कार्यालय पे ये मौजूद नहीं थे। फिर लोगों ने बताया कि नहर पे इनका आवास है, सर आप वहीं जाइए, वहीं आपसे मुलाकात होगी। मैं नहर पर आया हूँ और ये ईओ साहब का निवास है, यहीं वो अपना निवास करते हैं। लेकिन आप थोड़ा सा इनके बारे में नज़र दौड़ाएंगे तो आपको लगेगा अभी बारह बजने वाले हैं, बारह बजे तक अभी ईओ साहब नहा रहे हैं अंदर। अब नहाएंगे खाएंगे, मुझे आइडिया नहीं है कब वो बाहर निकलेंगे, लेकिन मैं इंतज़ार कर रहा हूँ। वो शायद एक बजे निकले, दो बजे निकले, जब भी निकलेंगे तो मैं उनसे मिलूँगा और कुछ सवाल भी होंगे, कुछ जवाब भी उनसे लिया जाएगा मधुबन नगर पंचायत के बारे में। और अभी तो मैं इंतज़ार कर रहा हूँ कि वो साहब कितनी आ, कितने देर में निकलेंगे, क्या टाइम है उनके निकलने का। लेकिन आप ये चीज़ समझने की ज़रूरत है कि नगर पंचायत मधुबन ईओ जो होता है वो बड़ा अधिकारी होता है, जिम्मेदार अधिकारी होता है, पूरे नगर पंचायत की देखभाल करनी होती है उसको। अगर वो अधिकारी 12 बजे तक आवास पे ही रहे, फील्ड में न जाए, तो आप समझ सकते हैं कि मधुबन नगर पंचायत की क्या दुर्दशा होगी। अब आप थोड़ा सा इंतज़ार करिए, जो भी मेरे दर्शक हैं मुझे देखते हैं, मधुबन की खबर देखना पसंद करते हैं, मैं उनको दिखाऊंगा। ईओ साहब से बात भी होगी कि ईओ साहब की आ, क्या डेली रूटीन है उनका, कितने बजे वो निकलते हैं, क्या करते हैं। तो ईओ साहब अभी बाहर नहीं निकले हैं। मैं अब इनसे बात कर लूँ, इनकी क्या समस्या है, किस समस्या को लेकर ईओ साहब के पास ये आए हैं। चूँकि मुलाकात तो हो नहीं पाई, तो समस्या आपकी जान लेते हैं। सबसे पहले अपना नाम बता दीजिए, क्या नाम है
राम कुमार बर्नवाल।
और किस समस्या को लेकर आज आप ईओ साहब से मिलने आए हैं?
मैं ईओ साहब से परमिशन लेने आया था कि जो मेरा अतिक्रमण तोड़ा गया है उसको मैं पुनः बनवा सकता हूँ क्या? वो इसलिए क्योंकि कुछ लोगों का कुछ लोगों के लिए नियम नगर पंचायत में अलग है। उन लोगों का अतिक्रमण नहीं हटाया गया है, ना तोड़ा गया है। और मेरे दुकान के सामने आप देख सकते हैं कि बहुत अतिक्रमण तोड़ दिया गया है और उसको मलबा बना दिया गया है, जिससे ग्राहक ना आ जा पा रहे हैं और सारी समस्याएं ना हमारी दुकान दिख रही है।
तो योगी जी के आदेश पर अतिक्रमण हटाया गया है, लेकिन सबसे बड़ी चीज़ आपने बताया कि कुछ लोगों का नहीं हटाया गया। नाम याद है क्या जिन लोगों का नहीं हटाया गया?
बहुत सारे लोग हैं, आप जब नगर पंचायत में घूमेंगे तो वो चीज़ें आपको दिखाई देंगी।
दिखाई देंगे, नाम लेने से बच रहे हैं आप। लेकिन लगभग कितने लोग ऐसे हैं जो जिनका अतिक्रमण अभी नहीं हटाया गया है?
कम से कम पचास से साठ लोग।
अतिक्रमण नहीं हटाया गया है और आपके दुकान के सामने का अतिक्रमण हटवा दिया गया है,
नहीं हटाया गया, हटवा दिया, तोड़ दिया गया है जेसीबी लगा के।
तोड़ दिया।
जी बिल्कुल।
तो आप स्पष्ट भाषा में बोलना क्या चाहते हैं? आप अपना अतिक्रमण हटाने से नाराज़ हैं या दूसरे का अतिक्रमण जो नहीं हटाया गया उसको भी आप हटवाना चाहते हैं?
जी, जो सबके लिए नियम है वो नियम सबके लिए हो।
हमारे लिए पर्सनल क्यों हो? जो नियम हो सबके लिए हो। टूट रहा है तो सबका टूटे, क्यों किसी अलग नियम लगा है क्या सबके लिए?
मधुबन नगर पंचायत के ये भी निवासी हैं, मार्केट में ही इनकी दुकान है। दुकान के आगे इनके जो अतिक्रमण के अंतर्गत जो मल जो था वो उसको हटवा दिया गया है। समस्या वो नहीं है, इनका अतिक्रमण हटा दिया गया, ये उससे नाराज़ नहीं है। इनको नाराज़गी है मधुबन में कुछ लोग हैं जिनका अतिक्रमण नहीं हटाया गया। अब क्यों नहीं हटाया गया? वो अधिकारियों के खास है, बड़े बड़े नेताओं से अच्छी उनकी पैठ है, क्या है? अब ये जांच का विषय है और जांच होना चाहिए। अगर कानून है, इस कानून में आ, कानून तो सबके लिए एक बराबर होता है। अगर अतिक्रमण हटवाया गया है तो सबका हटना चाहिए। ये सब जांच के विषय है। नगर पंचायत अधिकारी मौके पर रहकर अतिक्रमण हटवाया था तो उनको इन सारी बातों को ध्यान देना चाहिए कि आप हटवा रहे हैं तो सबका हटवाएं, नहीं तो लोगों में आक्रोश होगा, लोगों में नाराज़गी होगी, लोग परेशान हो गए। और सबसे बड़ी चीज़ है कि आप नियम का उल्लंघन नहीं कर सकते हैं, नियम सबके लिए एक बराबर होता है, तो आप सबका हटवाएं, यही यही बोलना चाहते हैं आप,
जी जी, यही बोलना चाहता हूँ, नियम हो तो सबके साथ एक साथ नियम हो, नहीं तो किसी के साथ ना हो।
किसी के साथ ना हो। और एक बार मैं कैमरामैन से कहूँगा फिर आप घुमा लीजिए, जो ईओ साहब की मकान है, यहाँ ये वो निवास करते हैं, साहब भाड़े पे रहते हैं यहाँ पे, लेकिन अभी तक ईओ साहब निकले नहीं। ईओ साहब को पता है कि बाहर कोई मुझसे मिलने आया है और साथ में मीडिया के भी कुछ लोग हैं, लेकिन ईओ साहब ने अभी बाहर निकला नहीं। अब क्या वो सोचते होंगे? लेकिन मैं एक चीज़ अब फिर आपको बोलूँगा कि अभी साढ़े बारह बज गए हैं, साढ़े बारह बजे तक ईओ साहब अपने आवास पे हैं। आप अब इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ईओ साहब अपनी ड्यूटी का निर्वाह किस तरीके से करते होंगे, वो फील्ड में कब जाते होंगे। और शायद यही वजह है कि इतने बड़े-बड़े अधिकारी जब बारह, साढ़े बारह बजे, एक बजे तक अपने आवास पर ही रहेंगे तो विकास कहाँ से होगा? ये सोचने वाली बात है। एक छोटा सा प्रयास है मेरा कि मधुबन में कुछ बदलाव किया जाए, मधुबन की बुराइयों को दूर किया जाए और इसमें ज़रूरत है मधुबन वासियों को साथ आने की। मैं अगले किसी वीडियो में फिर मिलूँगा, तब तक के लिए धन्यवाद।